नमस्कार, मैं ईश्वरी उर्वशा स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल Natures Gardening में। और आज का हमारा प्लांट है zzplant. अभी हम zzplant के ऊपर बात करेंगे। सर्दियों में इसकी पत्ती पीली क्यों हो जाती है, पत्ते ख़राब होने चालू हो जाते हैं, तो इसका कारण क्या है, इन सारी चीज़ों के बारे में आज हम बात करेंगे। और वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। तो zzplant जो है सर्दियों में इसको केयर की ज़रूरत होती है और कुछ बातें हैं जिसको अगर आप फॉलो करते हैं तो इसकी जो केयर है बहुत आसान हो जाती है। वैसे भी जितने भी indoor plant है उसमें zzplant एक ऐसा प्लांट है जो सबसे ज़्यादा लो मेंटेन और सबसे ज़्यादा हार्डी प्लांट माना जाता है। हालांकि ये थोड़ी कॉस्टली मिलती है, महंगी है थोड़ा ये प्लांट zzplant, लेकिन बहुत अच्छे से आप इसको रख सकते हैं अगर इसमें थोड़ी बहुत सावधानियां बरती जाए। सबसे पहले तो आपने zzplant को बाहर रखा हुआ है तो आप ये देखिए कि उसमें अभी सर्दियों में टेम्परेचर कहाँ कितना है, है ना। अगर टेम्परेचर सर्दियों में पंद्रह डिग्री से नीचे चली जा रही है तो उसका जो असर है वो आपके zzplant पे दिखाई देगा। और अगर दस डिग्री से नीचे चले गया या फिर फ्रॉस्टिंग नाइट होने लगे तो zzplant मरने का जो रहता है, zzplant मरने की कगार पे आ जाता है, मतलब प्लांट पूरी ख़राब होने लग जाते हैं। तो आपको ध्यान देना है, अगर आपने अपने zzplant को ओपन एरिया में रखा है तो उसको आप क्या करिए, कवर्ड एरिया में रखिए, शेडी एरिया में। अगर आपके पास शेड एरिया नहीं है तो आप कोशिश करिए कि इसको आप घर के अंदर रख लीजिए, क्योंकि वैसे भी zzplant जो है घर के अंदर एक से दो महीने आसानी से और अच्छे से सर्वाइव करता है zzplant, क्योंकि घर के अंदर का जो वातावरण होता है बाहर के उससे अंदर गर्म रहता है, तो ये बहुत अच्छे से सर्वाइव कर लेता है। तो ये हो गया। और दूसरी बात ये है कि zzplant में हम देखते हैं कि पानी, ये देखिए मेरे गमले की मिट्टी कैसे सूखी हुई है। कई लोगों का क्या होता है, zzplant में पानी पे पानी डालते जाते हैं, डालते जाते हैं, तो जो zzplant है उसको मिट्टी, गीली मिट्टी पसंद नहीं है, एकदम चिपचिपी मिट्टी। कई लोग क्या होता है पानी डाल दिए रहते हैं और पानी ड्रेन आउट भी नहीं होता है, पानी ऊपर के परत में ही रहती है, तो उससे क्या होता है रूट रॉट होने लगते हैं और पत्तियां पूरी जो है पीली पड़ने लग जाती हैं, सड़ने लग जाते हैं जड़। तो इसके लिए आपको क्या करना है, इसकी मिट्टी जो रहे वेल ड्रेन ही रखनी चाहिए आपको, ताकि उसकी जो पानी आप जैसे इसमें डालें तो पानी पूरे ड्रेन आउट हो जाए, निकल जाए। और वैसे अभी सर्दियों का मौसम है तो सर्दियों में पानी तो आपको देना ही नहीं है।
कोशिश करिए, देखिए मिट्टी पूरी सूख गई है तो डालिए। कभी कभी क्या होता है, जैसे ये देखिए, ये जो मेरा एक ब्रांच है पूरा zzplant का पूरा पीले पड़ गया है। तो इसको मैं क्या करूँगी, इसकी मिट्टी सूखी हुई है फिर भी अभी बीच में हमारे तरफ ठंडी बहुत ज़्यादा बढ़ी हुई थी, इस कारण इसके पत्ते पूरे ये हो गए, देखिए ख़राब। इसको मैं तोड़ दे रही हूँ। आप पूरा एक ब्रांच जो रहता है उसका आप उसको कट कर दीजिए तो इसका सलूशन निकल आता है कि आप उस ब्रांच को काट दीजिए और कोशिश करिए पानी उसमें कम से कम देने की, और पानी देखकर ही दीजिए, इसलिए आपको पानी का ध्यान रखना है। और अभी सर्दियां हैं तो आपको सन का भी, सनलाइट का भी ध्यान देना है। सनलाइट कैसा, जैसे कि अभी दोपहर में जहाँ पे धूप मिले या सुबह की जो धूप मिले, आप बहुत अच्छे से इसको रखिए वहाँ पर, ये भी खुश हो जाएंगे zzplant और अपना बहुत अच्छे से सरवाइव करेंगे। क्योंकि ठंडियों में तो वैसे भी सनलाइट ज़्यादा दिखता नहीं है, बहुत कम आपके उसमें आंगन में दिखाई देता है। तो आप इसको ऐसी जगह रखिए जहाँ इसको भरपूर सनलाइट भी मिले। और ये जो सारे मेरे प्लांट्स हैं ये आप देख रहे हैं, ये सब पत्तियों से ग्रो किए हुए हैं। तो मैं इसका वीडियो भी आप लोगों के उसमें डालूंगी कि आप पत्ती से, एक एक पत्ती से आप zzplant कैसे ग्रो कर सकते हैं, है ना। तो ये नेक्स्ट वीडियो मैं इसका डालूंगी zzplant का, कि आप अपना एक लीफ से आप zzplant को कैसे ग्रो कर सकते हैं। और दूसरी बात यह है फर्टिलाइज़र, अभी zzplant को फर्टिलाइज़र नहीं देना है, क्योंकि वैसे ही सर्दियों में सारे जितने भी प्लांट्स होते हैं डोरमेंसी पीरियड में चले जाते हैं और इनका जो ग्रोथ है वो भी रुका रहता है। तो आप इसमें फर्टिलाइज़र बिल्कुल ऐड मत करिए, जो है जैसा है न्यूट्रिशन वो अपने हिसाब से मिट्टी से ले लेते हैं, अपना खाना अपना वो पूरा उसी से एब्जॉर्ब कर लेते हैं। तो आप इसमें भी फर्टिलाइज़र ऐड बिल्कुल मत करिए, इसको ऐसे ही रहने दीजिए। और ये जो प्लांट आप देख रहे हैं, देखिए इसका जो नीचे का जो कंद रहता है, एक लीफ से भी आप उगाते हैं तो देखिए ऐसे ढेरों जो प्लांट्स हैं हमने बना के रखे हैं zzplant के। और इसका जो देख, देख रहे हैं कांदा, देखिए नीचे दिख रहा है आपको, ऊपर का जो लीव्स था वो भी ख़राब हो गया था तो मैंने उसको कट कर दिया था। तो आप इस तरीके से अपने zzplant को अगर अच्छे से ध्यान देंगे, रखेंगे तो बहुत अच्छे से ये चलता है। वैसे भी ये बहुत ही लो मेंटेनेंस प्लांट है ये, इसको ज़्यादा केयर की ज़रूरत नहीं होती है। आप इसमें पानी का जो रहता है, कुछ प्लांट में पानी का ज़्यादा वो रहता है, इसमें वो उसका भी वो नहीं है कि आप इसको पानी देना है, ये करना है। ये इसको आप अंदर रखिए। अगर आप ये सनलाइट अगर नहीं है उधर तो आप अंदर रूम गर्म रहता है वहाँ रखिए। तो पानी और फर्टिलाइज़र और जो सनलाइट का जो है वो सब चीज़ों का आप ध्यान दीजिए, टेम्परेचर का ध्यान दीजिए, तो आपकी जो zzplant है बहुत अच्छे से चलेंगे। तो ये सारी चीज़ें हैं, आप अपने प्लांटों को ध्यान दीजिए।